मानवीय हस्तक्षेप जो हो रहा है और नेचुरली हो रहा है, तो मतलब दोनों साइमल्टेनियसली जा रहे हैं या उसमें आ, कोई एक हस्तक्षेप की आ, क्या बोलते हैं जिसको उसका ज़्यादा होता है?
एक्चुअली इसमें यह है कि हमने अपने ये जो रिसर्च की इसमें एक एक फैक्ट और पाया। तो जो हमें ये लगता है क्योंकि जो जो ग्राउंड वाटर लेवल हमने जो लोअरिंग की बात कर रहे हैं तो उसका भी एक सेपरेटली हमने एनालिसिस किया, क्योंकि 1964 से लेके अभी 2019 तक का जो वेल्स का ग्राउंड वाटर लेवल था वो अवेलेबल है सेंट्रल ग्राउंड वाटर बोर्ड के द्वारा।
हम्म हम्म। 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 हम्म।
तो उस डेटा को हमने जब एनालिसिस किया ये पाया कि जो 1964 से लेके 1995 तक जो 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 हम दोहन कर रहे थे जो ग्राउंड वाटर का, तो वो जो लोअरिंग हो रही थी वो रेट था दो मीटर प्रतिवर्ष, जबकि 1996 के बाद 2019 तक यही रेट कम होके एक मीटर प्रतिवर्ष हो गया है।
हम्म हम्म। जी। जी। हम्म। हम्म। ठीक है।
इसका मतलब हमारी जो डिपेंडेंसी थी जो ग्राउंड वाटर में वो कम हो रही है, जो कि गवर्नमेंट के उस पर भी प्रयासों पे भी पूरा मतलब डिपेंड करता है और हमें लगता है कि गवर्नमेंट इस ओर प्रयास भी कर रही है।
हम्म। हम्म। जी। जी।
और जैसा हम इस पार्ट में जानते भी हैं कि जो अभी रिसेंटली या अभी पिछले कुछ वर्षों में जो भूगर्भ जल को छोड़ के जैसे नर्मदा का पानी जो इस एरिया में अवेलेबल हो रहा है, तो वो एक मुख्य कारक है जो जो हमारा भूगर्भी जल है उसमें डिपेंडेंसी मेरे ख्याल से कम हो रही है।
जी। हम्म। जी। जी।
इसका कारण क्लियर हमको दिख रहा है कि अभी वर्तमान में जो वन मीटर प्रतिवर्ष जो लोअरिंग हो रही है तो उसका डायरेक्ट रिलेशन उससे निकलता है जो भूगर्भ जल का दोहन कम हो रहा है अभी।
हम्म। जी बिल्कुल। चोपड़ा साहब कुछ ऐड करना चाहेंगे उसमें?
हाँ देखिए, इन्होंने काफ़ी अच्छी बात कही कि हमें जितना भी ये एक हमारे लिए जो भूगर्भ होता है जनरली हम उसको एक स्ट्रेटेजिक रिजर्व की बात करते हैं कि ये स्ट्रेटेजिक रिजर्व है।
हम्म।
जब हमारे पास समझो रेनफॉल बहुत कम हुई, हमारे पास पानी के स्रोत सब कम हो गए, तो इसको हमें स्ट्रेटेजिकली यूज़ करें।
हम्म।
अब जो हमारे पास अंतिम वो होना चाहिए कि इसको हम यूज़ करने के लिए।
जी।
तो इसलिए अगर गवर्नमेंट के प्रयासों से रेन
जी।
हम्म।
वाटर हार्वेस्टिंग से, जैसे दुमका जी ने बताया कि वो नर्मदा का पानी की उपलब्धता है, तो इससे अगर धीरे धीरे हमारी डिपेंडेंसी कम हो रही है तो जनरली क्या होता है कि जो आपका ये सब्सिडेंस लेवल है ये भी धीरे धीरे करके बिल्कुल नामात्र शून्य के बराबर रह जाएगा और इससे सिस्टम जो पूरा जिसे कहते हैं सेल्फ सस्टेन हो जाएगा।
जी। जी। जी।
तो ये एक फ्यूचर के लिए अच्छी बात है।
जी जी। जी बिल्कुल।